अगर आप किसी भी कॉम्पिटिटिव एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हो तो MM Academy App को डाउनलोड कीजिए, जहां पर मेरे द्वारा बहुत सारे कोर्सेज जो है वो बनाए जा रहे हैं जो आपको एग्जाम में काफ़ी हेल्प दिला सकते हैं। तो जल्द से जल्द डाउनलोड कीजिए MM Academy App। Rishi Kapoor ji की याद में एक उनका डायलॉग याद आता है कि हम आज जो फैसला करते हैं वही हमारा कल का फैसला करेगा। आज अगर हम अच्छा सही फैसला करते हैं तो आगे हमारे साथ अच्छा और सही होगा, और आज अगर हम गलत फैसला करते हैं तो आगे हमारे साथ गलत ही होगा। और हर चीज़ की जो रिस्पॉन्सिबिलिटी है वो हमारी ही होती है, क्योंकि हमारे वो डिसीजंस होते हैं जिस तरीके से हमारी ज़िंदगी जो है वो आगे जाती है। इसीलिए अगर हम दूसरों को ना कोसते हुए, दूसरों पर ब्लेम ना करते हुए अगर हम खुद पर रिस्पॉन्सिबिलिटी ले तो वो एक सही इंसान होता है। नहीं तो जो दूसरों पर थोपे उससे कमज़ोर इंसान, उससे नादान इंसान, उससे इमेच्योर्ड इंसान कोई दुनिया में नहीं हो सकता है। और इसीलिए वही इंसान सक्सेसफुल बनता है जो खुद रिस्पॉन्सिबिलिटी ले, जो भी उसने फैसले लिए हैं उसकी वजह से आगे जो भी ज़िंदगी में हो रहा है वो होगा। तो आज आपको सही तरीके से फैसला लेना है जिससे कि आगे आपकी ज़िंदगी में जो भी हो वो आपकी वजह से होगा, और उसी के साथ साथ आप अगर सक्सेसफुल होते हो उसका भी क्रेडिट आपको रहेगा, और आप अगर फेलियर होते हो उसका भी क्रेडिट आपको रहेगा। और एक सही इंसान वही है जो एक्सेप्ट करे जो भी चीज़ें हैं, है ना। तो इसीलिए आप बड़े-बड़े सक्सेसफुल इंसान देखिए, उन्होंने हमेशा हमेशा जो सिचुएशन है उन्हें कोसा नहीं है, बल्कि उसे एक्सेप्ट किया है खुद की रिस्पॉन्सिबिलिटी समझकर, और फिर उसके बाद जो अपने डिसीजंस है उन्हें चेंज करके, जो फैसला है उसे चेंज करके उन्होंने अपने जो फ्यूचर है उसे यहाँ पर चेंज किया है। जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आप सभी का इस वीडियो में। तो यहाँ पर नया महीना जो है वो शुरू हो रहा है फर्स्ट में, और मैं, अ, प्रार्थना करता हूँ कि आपका ये जो नया महीना है ये अच्छा जाए, बेटर जाए, जिसमें आपकी जो एक, अ, मानसिक जो संतुलन है वो यहाँ पर अच्छी तरीके से बरकरार रहे, और उसी के साथ साथ आप पॉजिटिविटी की तरफ जाओ, ना कि निगेटिविटी की तरफ। जैसा कल भी मैंने कहा था कि कुछ पल की ज़िंदगी है, नफ़रतों में रहकर इससे कुछ नहीं होने वाला है, क्योंकि इंसान चला गया सब कुछ चला जाएगा। इसीलिए जब तक हम सब हैं, जब तक हमारी सांसें चल रही है, हम प्यार बांटें, यही हमारा मकसद जो है वो रहना चाहिए।
यहाँ पर आप देख सकते हो कि एक कोर्स जो है वो लॉन्च किया गया है अनअकैडमी प्लेटफॉर्म पर, जो है कंबाइंड एग्ज़ाम के लिए, जो एमपीएससी की कंबाइंड एग्ज़ाम होती है उसके लिए कोर्स लॉन्च किया गया है। और इस कोर्स में आपको सभी इंपॉर्टेंट चीज़ें देखने को मिलेगी। टोटल 50 दिन का ये कोर्स रहने वाला है। कंबाइंड एग्ज़ाम मतलब P S I, S T I, A S O के लिए। अब इसमें आपको अलग-अलग जो चीज़ें हैं वो देखने को मिलेगी। अब यहाँ पर अगर आपको कोड ज्वाइन करना है तो रेफरल कोड आपको इस्तेमाल करना पड़ेगा MM बीन, क्योंकि यहाँ पर लाइव सेशंस होने वाले हैं। लाइव सेशन में मैं भी यहाँ पर एक सेशन ले रहा हूँ करंट अफेयर्स का, जहाँ पर सारे करंट अफेयर्स जो है, जो एग्जाम पर्सपेक्टिव से रिलेवेंट है, इंपॉर्टेंट है, वो सब यहाँ पर कवर किए जाएंगे। तो यहाँ पर आपको एक बार सब्सक्रिप्शन लेना है, अनलिमिटेड एक्सेस मिलेगा, M C Qs, previous year questions, P D F सब आपको मिलेंगे।
इंटरेक्टिव लेसन्स आपको देखने को मिलेंगे, जहाँ पर आप टीचर्स के साथ इंटरेक्ट कर सकते हो, डाउट्स आपके क्लियर हो सकते हैं। यहाँ पर आप देख सकते हो जनरल साइंस जो है उसका भी यहाँ पर आपको एक बैच नज़र आएगा। जनरल साइंस में भी आपके बहुत सारे क्वेश्चंस निकलते हैं, तो ये भी आपका क्लियर कट लिया जाएगा। उसी के साथ साथ यहाँ पर जो सी सेट का पेपर है वो भी लिया जाएगा। तो सी सेट का पेपर जो है, मतलब सी सेट का जो क्वेश्चंस होते हैं वो भी काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं, काफ़ी ज़्यादा आते हैं, तो वो भी यहाँ पर कवर किए जाएंगे। मतलब ये काफ़ी हाई स्कोरिंग बैच है जिसमें आपको बहुत अच्छे मार्क्स जो है वो मिल सकते हैं कंबाइंड एग्जाम में। तो अगर आपको क्लियर करना है तो जल्द से जल्द यहाँ पर सब्सक्रिप्शन जो है वो लीजिए और इस बैच को ज्वाइन कीजिए। उसके लिए आपको कोड इस्तेमाल करना है, रेफरल कोड MM बीन। तो जल्द से जल्द MM बीन ये कोड का इस्तेमाल करके आप सब्सक्रिप्शन लीजिए और वीडियोस को एंजॉय।
सबसे पहले मैप बेस्ड एक्सरसाइज देखते हैं। तो यहाँ पर ये जो स्टेट है, ये स्टेट कौन सा है ये आपको बताना है। तो आपको करना क्या है, वीडियो को पॉज करना है, इस स्टेट के रिगार्डिंग जो भी इन्फॉर्मेशन आपके पास अवेलेबल होगी वो इन्फॉर्मेशन लिखना है और फिर उसके बाद वीडियो को रिज्यूम करना है। आप मुझे Facebook, instagram पर भी फॉलो कर सकते हो। पीडीएफ और वीडियो अपडेट्स के लिए आप मुझे telegram पर फॉलो कर सकते हो, लिंक सभी की डिस्क्रिप्शन में दी हुई है। तो यहाँ पर हम एक्सप्लेन सेक्शन देखते हैं। इसमें कुछ आर्टिकल्स दिए गए हैं, जैसे कि यहाँ पर कोविड जो है वो सेंस को, स्मेल जो है उसे यहाँ पर कैसे हिट कर रहा है। तो ये आर्टिकल बेसिकली क्या है इसके बारे में जानने की कोशिश करेंगे। नया सिम्टम हमें यहाँ पर देखने को मिल रहा है कोरोना वायरस का। उसी के साथ साथ यहाँ पर कॉपी मशीन जो है कोरोना वायरस की, मतलब जो कोरोना वायरस है खुद को जो रेप्लिकेट करता है, ये हमने देखा हुआ है किस तरीके से रेप्लिकेट करता है। इसीलिए शॉर्ट में मैं आपको रिवीजन के पर्सपेक्टिव से यहाँ पर समझाने की कोशिश करूँगा। बाकी ये वैक्सीन के बारे में बात कर रहा है, अभी कुछ हमारे लिए खास इस आर्टिकल में नहीं है। यहाँ पर अगर आप देखोगे जो मोबाइल है वो यहाँ पर कोरोना वायरस जो है कैरी कर सकता है, पेपर जो है वो कैरी कर सकता है, उसके बारे में आर्टिकल बात कर रहा है जो हमें पहले से पता ही है। अगर हम एडिटोरियल पेज आइडियाज पेज देखते हैं तो जितने भी एडिटोरियल्स है, आर्टिकल्स है, वो या तो यहाँ पर जो लेजेंडरी एक्टर्स हैं उनके बारे में बात कर रहे हैं या फिर यहाँ पर जो, अ, लेबर्स हैं उनके बारे में बात की जा रही है। तो देखिए अगर आप देखोगे तो ये वाला जो आर्टिकल है, ये वाला जो आर्टिकल है, ये वाला जो आर्टिकल है, मतलब यहाँ पर लेबर जो है उनके बारे में बात की जा रही है। क्यों की जा रही है वो हम आगे जानने की कोशिश करेंगे। तो सभी आर्टिकल्स को एक साथ मैं आपके सामने लाने वाला हूँ। उसी के साथ साथ एक और न्यूज़ आर्टिकल है जिसमें जो लेबर डे है उसके बारे में बात की गई है, तो वो भी हम इसमें इंक्लूड करेंगे। तो यहाँ पर थोड़ा ही लंबा हो सकता है क्योंकि बहुत सारे आर्टिकल्स इसमें मिक्स्ड है और पूरा जो एक सार है वो यहाँ पर मैं आपके सामने लाने की कोशिश करने वाला हूँ। बाकी यहाँ पर हमने जो ट्रिब्यूट है वो देने की कोशिश की थी, जो इरफान खान साहब है, उसी के साथ साथ जो ऋषि कपूर साहब है उन्हें, may their soul rest in peace. तो आइए यहाँ पर हम बात करते हैं जो कोरोना वायरस केसेस है उसके बारे में। कोरोना वायरस केसेस पूरी दुनिया में अगर देखें तो बहुत ज़्यादा यहाँ पर फैल चुके हैं। डेथ अगर हम देखें तो बहुत ज़्यादा हो रही है और अगर हम इंडिया की बात करें तो इंडिया में भी केसेस जो है काफ़ी तेज़ी से फैल रहे हैं। यहाँ पर अगर आप देखोगे तो 34,800 के आसपास जो केसेस है वो यहाँ पर चले गए हैं।
और देखिए कुछ डाटा होता है तो इसीलिए हो सकता है कि अब ये 35,000 जो है उसके भी पार पहुंच गया हो, है ना, क्योंकि वीडियो रिकॉर्ड करने तक इतने केसेस देखने को मिल रहे हैं, लेकिन हो सकता है कि वीडियो अपलोड होने तक 35,000 के ऊपर केसेस चले जाए। तो इस तरीके से सारा सिनारियो देखने को मिलता है। डेथ जो है वो भी काफ़ी ज़्यादा हो गई है और रिकवर्ड लोग जो है वो भी यहाँ पर 9,000 के आसपास हमें देखने को मिल रहे हैं। अब यहाँ पर अगर आप कोरोना वायरस देखोगे बेसिकली क्या है, तो ये ग्रुप ऑफ फैमिली है, है ना, ये जो वायरसेस है ग्रुप ऑफ वायरसेस है, एक फैमिली है, फैमिली ऑफ वायरसेस है। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो कोरोना वायरस जो उसके सिम्टम्स हमें कौन-कौन से देखने को मिलते हैं, तो इसमें सीवियर रेस्पिरेटरी इलनेस जो है वो हमें देखने को मिलता है, जिसमें सिम्टम्स हमें fever, cough, shortness of breath ये सब देखने को मिलती हैं। और जो सिम्टम्स है ये 2 से 14 डेज, जब आप यहाँ पर कोरोना वायरस आपके अंदर एंटर कर चुका है तो 2 टू 14 डेज में हमें यहाँ पर सिम्टम्स जो है वो देखने को मिलते हैं। जैसे ही सिम्टम्स दिखे हमें यहाँ पर जो मेडिकल चेकअप है उसकी तरफ जाना चाहिए। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे fever, cough, shortness of breath, ये हमें नॉर्मल फ्लू जो है उसमें भी देखने को मिलता है, है ना। नॉर्मल फ्लू अगर आपको होता है उसमें भी आपको बुखार होगा, कफ होगा, सर्दी होगी, खांसी होगी, है ना, तो ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। अब यहाँ पर क्या हुआ है, earlier this week US centre जो है for disease control and prevention, उन्होंने यहाँ पर, अ, जो लॉस ऑफ टेस्ट और स्मेल है वो भी यहाँ पर सिम्टम्स जो है उसकी लिस्ट में ऐड कर दिया है। मतलब यहाँ पर जो हमें देखने को मिल रहा था fever, cough, shortness of breath, अब इसमें हमें लॉस ऑफ टेस्ट और स्मेल जो है वो भी देखने को मिल रहा है। मतलब यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर हमारी जो टेस्ट है वो चली जाएगी, हमें किसी भी चीज़ का टेस्ट नहीं आएगा, उसी के साथ जो स्मेल है वो भी यहाँ पर चली जाएगी। अब देखिए लॉस ऑफ स्मेल जो है ये यहाँ पर नोन सिम्टम्स है सेवरल डिसीजेस के लिए। और यहाँ पर क्या होता है, पहले लॉस ऑफ सेंस हो जाता है, मतलब लॉस ऑफ टेस्ट हो जाती है, लॉस ऑफ स्मेल हो जाता है, उसके बाद यहाँ पर जो फीवर है या फिर बॉडी एक है वो यहाँ पर नोटिस किया जाता है। अब यहाँ पर देखिए जो चिल्स है ये यहाँ पर एसोसिएट किए जाते हैं बहुत सारे इन्फेक्शंस के साथ, जैसे कि मलेरिया हो गया, मसल पेन हो गया, बॉडी एक हो गया, है ना। टिपिकली कॉमन फ्लू जो है उसके साथ जो चिल्स है, मतलब जो फीवर आता है, जो ठंड लगती है, वो यहाँ पर एसोसिएट किया जाता है। और इसीलिए जो हेल्थ एक्सपर्ट है वो यहाँ पर रिपीटेडली यहाँ पर बोल रहे थे कि जो सिम्टम्स है वो इतने कॉमन है नॉर्मल फ्लू से कि यहाँ पर डिस्टिंग्विश, डिफ्रेंशिएट करना काफ़ी मुश्किल हो जाता है कोविड नाइन्टीन और कॉमन फ्लू में। और इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ है, जो एक्सपर्ट है उन्होंने यहाँ पर जो लॉस ऑफ स्मेल है उसे भी यहाँ पर इंक्लूड करने के लिए काफ़ी गुजारिश की, जिसे यहाँ पर, अ, जो एन-, एनोस्मिया है वो कहा जाता है। और फिर इसके बाद ये जो सिम्टम है इसमें ये ऐड किया गया। तो अब आपको यहाँ पर लॉस ऑफ स्मेल जो है ये भी एक सिम्टम जो है देखने को मिलता है, loss of smell, loss of taste. तो अब देखिए अगर आपको एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि कौन-कौन से सिम्टम्स होते हैं, तो उसमें अगर ये सिम्टम्स दिखाई दे तो ये भी इसमें इंक्लूड किए गए हैं। अब यहाँ पर आप देखोगे तो सीवियर कोल्ड जब होता है उसमें आपका जो नाक है वो ब्लॉक हो जाता है, है ना, सर्दी की वजह से। और ये है हाइपोस्मिया, ठीक है, इसे हम हाइपोस्मिया कहते हैं। और उसी के साथ साथ ये स्मेल जो है उसे सूंघने की क्षमता हमारी यहाँ पर कम कर देता है, रादर देन कंप्लीट लॉस। तो मतलब क्या है, यहाँ पर कंप्लीट लॉस जो है वो नहीं होता है। तो इस तरीके से हमें यहाँ पर जो एक्स्ट्रा सिम्टम्स ऐड किए गए हैं वो यहाँ पर इस आर्टिकल के थ्रू देखने को मिलते हैं।
अब नेक्स्ट आर्टिकल की यहाँ पर बात करते हैं कोरोना वायरस कॉपी मशीन के बारे में। अब देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे कोरोना वायरस कुछ इस तरीके का नजर आता है। इसके ऊपर यहाँ पर जो क्राउन टाइप का आपको नजर आ रहा है, इसी की वजह से इसका नाम जो है वो कोरोना पड़ा है, है ना। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो ये क्या करता है, ये हमारे सेल में जाता है और उसके साथ साथ यहाँ पर जो ए सी ई टू बॉडी है इसमें यहाँ पर जो एंटर है वो करने की कोशिश करता है। रिसेप्टर होता है और ये रिसेप्ट कर लेता है और उसके बाद इसको ये अटैच हो जाता है और फिर अटैच होने के बाद अपने आप को रेप्लिकेट करना जो है वो शुरू कर देता है और इसे ही हम कहते हैं कॉपी मशीन। और ख़ास इसमें ये पाया गया है कि जितना ये रेप्लिकेट कर रहा है, मतलब फॉर एग्जांपल ये कोरोना वायरस मेन जो शरीर में एंटर किया था, फिर उसके बाद ये अपने आप को जो रेप्लिकेट कर रहा है तो इनमें जो है काफ़ी ज़्यादा चेंजेस जो है वो भी देखने को मिल रहे हैं। मतलब इससे ये अलग है, इससे ये अलग है, इससे ये अलग है, तो इस तरीके से अलग भी देखने को मिल रहा है। अब इससे दूसरा डर क्या होता है कि यहाँ पर जो एंटीबॉडीज़ क्रिएट होते हैं, एंटीबॉडीज़ के हमने कई बार डिस्कस किया हुआ है कि जो एंटीबॉडीज़ क्रिएट होते हैं वो शायद इसके लिए क्रिएट हो जाए हमारे शरीर में, लेकिन ये जो कोरोना वायरस है ये अपने आप को म्यूटेट करता है, अपने आप को चेंज करता है, तो फिर ऐसे सिनारियो में यहाँ पर इसके लिए एंटीबॉडीज जो है वो क्रिएट नहीं रहेगी। तो हम यहाँ पर जो प्लाज्मा थेरापी की कोशिश कर रहे हैं कि एक इंसान जो है ये रिकवर्ड हुआ है कोरोना वायरस से, दूसरे इंसान को यहाँ पर हम इसकी जो प्लाज्मा है वो निकाल कर इसमें डालना चाह रहे हैं, तो ज़रूरी नहीं है इसमें जो कोरोना वायरस है वो इसी में भी रहेगा, है ना, सेम इसका। तो इसीलिए ये जो एंटीबॉडीज़ है ज़रूरी नहीं है इसमें वो काम आए। और इसीलिए महाराष्ट्र में जो फर्स्ट यहाँ पर एंटीबॉडी का ये किया गया था, प्लाज्मा थेरापी की गई थी, उसमें वहाँ पर डेथ जो है वो हमें देखने को मिली है। क्लियर है? तो ये चीज़ हमने पहले भी डिस्कस की हुई थी, सभी चीज़ें डिस्कस की हुई है, तो इसीलिए एक रिवीजन पर्सपेक्टिव से यहाँ पर मैंने आपको समझाने की कोशिश की है। तो आइए अब यहाँ पर हम जो लेबर डे है उसके ऊपर जाते हैं। लेबर डे जो है सेलिब्रेट किया जाता है फ़र्स्ट मई को। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे फ़र्स्ट मई, जिसे इंटरनेशनल वर्कर्स डे या फिर मे डे भी कहा जाता है, और उसी के साथ साथ उसे लेबर डे जो है वो भी कहा जाता है different parts of the world में। अब यहाँ पर जो कंट्रीब्यूशन वर्कर्स के द्वारा दिया गया है, हिस्टोरिक लेबर मूवमेंट के द्वारा दिया गया है, उसे यहाँ पर कमेमोरेट करने के लिए ये जो लेबर डे है ये यहाँ पर सेलिब्रेट किया जाता है। अब देखिए यहाँ पर एंशियंट नॉर्दर्न हेमिस्फीयर अगर हम देखते हैं तो स्प्रिंग फेस्टिवल हमें ऑब्जर्व देखने को मिलता है। फर्स्ट में यहाँ पर जो लेबर मूवमेंट है उससे एसोसिएटेड है लेट नाइनटीन सेंचुरी में, जब ट्रेड यूनियन जो है, सोशलिस्ट ग्रुप जो है, उन्होंने डेसिग्नेट किया था कि वर्कर जो है उनके सपोर्ट में एक दिन जो है वो यहाँ पर लाया जाए। उसी के साथ साथ ये भी डिसाइड किया गया था कि यहाँ पर जो है मार्केट अफेयर है 1886 का, उसकी मेमोरी में यहाँ पर लाया जाए तो शिकागो में यूनाइटेड स्टेट्स में पीसफुल रैली जो है वर्कर्स के सपोर्ट में यहाँ पर निकाली गई, जिसे वायलेंट क्लैश यहाँ पर बाद में देखने को मिला पुलिस के साथ, और उसी के साथ साथ फोर सिविलियन और सात पुलिस ऑफिसर जो है उनकी भी डेथ हमें यहाँ पर देखने को मिली थी। तो देखिए थोड़ा बहुत हिस्ट्री जो है इसके रिगार्डिंग ये भी यहाँ पर ज़रूरी है।
अब मेनी ऑफ दी जो एगिटेशनिस्ट जो है वो यहाँ पर वर्कर्स राइट वायलेशन जो है उसके लिए यहाँ पर प्रोटेस्ट करते हैं, है ना, कि यहाँ पर वर्क आवर जो है वो यहाँ पर स्ट्रेन किए जाए, जो वर्किंग कंडीशन है, जो पुअर वर्किंग कंडीशन है वो यहाँ पर अच्छी की जाए, जो लो वेजेस दिए जाते हैं, चाइल्ड लेबर जो किया जाता है उसे यहाँ पर अच्छा किया जाए। और उसी के साथ साथ इन्हें अरेस्ट भी किया गया और लाइफ इम्प्रिजनमेंट जो है वो भी दी गई, डेथ सेंटेंस जो है वो भी दी गई। और जो यहाँ पर जिनकी डेथ हुई है उन्हें यहाँ पर हे मार्केट मार्टर जो है उसके ये नाम से जो है वो जाना जाता है। अब ये जो इंसिडेंस है बिलीव किया जाता है कि यहाँ पर वर्कर्स मूवमेंट जो है उसे ग्रेट इम्पेटस यहाँ पर इसकी वजह से देखने को मिला। अब यूएस जो है वो रिकॉग्नाइज करता है लेबर डे को एज अ फेडरल हॉलिडे 1894 में। अब जहाँ पर ये सेलिब्रेट जो है हर साल कंटिन्यू करता है सेलिब्रेट करना on the first Monday of September. Soon यहाँ पर कनाडा जो है उसने भी इस प्रैक्टिस को अडॉप्ट कर लिया। मतलब यहाँ पर क्या है, यूएसए की अगर हम बात करते हैं तो वहाँ पर 1894 से हर साल जो है वो मनाना शुरू करते हैं, लेकिन वहाँ पर पर्टिकुलर डेट जो है वो नहीं होती है। यहाँ पर क्या है कि फर्स्ट मंडे जो है वो सितंबर का वो सेलिब्रेट किया जाता था और कनाडा जो है उसने भी ये प्रैक्टिस जो है अडॉप्ट कर ली। 1889 में सेकेंड इंटरनेशनल ऑर्गेनाइजेशन जो है उसने यहाँ पर सोशलिस्ट लेबर पार्टीज के द्वारा जो क्रिएट की गई थी उन्होंने मई फर्स्ट को यहाँ पर डिक्लेयर किया इंटरनेशनल वर्कर्स डे, और उसके बाद से यहाँ पर फर्स्ट मई को इंटरनेशनल वर्कर्स डे जो है उसके नाम से ये सेलिब्रेट किया जाता है। फाइनली 1916 में यूएस जो है उसने यहाँ पर 8 आवर्स वर्किंग टाइम जो है ये यहाँ पर लाना शुरू कर दिया, जब से प्रोटेस्ट और अपराइजिंग जो है वह हमें देखने को मिला। तो यहाँ पर क्या किया उन्होंने, जो वर्किंग कंडीशन है, वर्किंग टाइमिंग है, उसे यहाँ पर कम कर दिया गया और फिर यहाँ पर हमें देखने को मिलता है 1916 में। अब देखिए यहाँ पर अगर आप देखोगे इंडिया में भी इतिहास में हमें जो इंडस्ट्री, अ, का जो एक्ट है वो यहाँ पर देखने को मिलता है, जो लेबर्स है उनकी वर्किंग कंडीशन, जो टाइमिंग्स है, विमेन चिल्ड्रन, उनके बारे में चेंज करता है। तो क्या आप उसके बारे में मुझे इन्फॉर्मेशन जो है वो दे सकते हो? क्या आप कमेंट सेक्शन में उसके बारे में बता सकते हो? क्योंकि मॉडर्न हिस्ट्री का जो कोर्स चल रहा है उसमें वो भी हम डिस्कस करने वाले हैं। तो अगर आप कमेंट सेक्शन में मुझे बता पाओ तो बहुत अच्छा होगा, क्योंकि यूपीएससी एग्जाम जो है उसमें भी उसके रिगार्डिंग क्वेश्चन जो है वो पूछा गया था। अब इंडिया की अगर हम बात करते हैं तो मे डे जो है ये पहली बार सेलिब्रेट किया गया ऑन फर्स्ट मई 1923। बहुत इंपॉर्टेंट है, फर्स्ट टाइम कब सेलिब्रेट किया, डायरेक्टली यहाँ पर जो प्रीलिम्स है उसमें क्वेश्चन आ सकता है। और कब किया गया, जब लेबर किसान पार्टी ऑफ हिंदुस्तान उन्होंने यहाँ पर जो इनिशिएशन है वो लिया था। दो मीटिंग यहाँ पर हमें देखने को मिली, एक थी ट्रिप्लिकेन बीच में और दूसरी यहाँ पर देखने को मिली beach opposite Madras high court. और फिर उसके बाद यहाँ पर, अ, जो लीडर है of self respect movement Madras presidency में, उन्होंने यहाँ पर जो बैकवर्ड क्लासेस है उनके अधिकार के लिए यहाँ पर फाइट किया। और फिर उसके बाद यहाँ पर रिजोल्यूशन जो है वो पास किया कि गवर्नमेंट जो है उन्होंने सभी को यहाँ पर नेशनल हॉलीडे जो है लेबर डे के दिन देना चाहिए।
तो ये यहाँ पर इस तरीके का इतिहास जो है लेबर डे का वो हमें यहाँ पर देखने को मिलता है। तो लेबर डे किस तरीके से आया और हमारे भारत में मई फर्स्ट को मे डे या फिर लेबर डे किस तरीके से सेलिब्रेट किया जाता है, कब से सेलिब्रेट किया जाता है, क्यों सेलिब्रेट किया जाता है, ये आपको यहाँ पर समझ में आ गया होगा। अब हम यहाँ पर बात करते हैं लीडर के बारे में। अब यहाँ पर अगर आप देखोगे तो जो रिप्रेजेंटेटिव है डिप्रेस क्लासेस के राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस में आम्बेडकर साहब, उन्होंने यहाँ पर जो लिविंग वेजेस है उसके लिए भी यहाँ पर प्लीड किए थे। अब देखिए इतिहास में अगर आप देखोगे, मॉडर्न हिस्ट्री में अगर आप देखोगे तो तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस हमें देखने को मिलते हैं। अब तीन राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस में से सिर्फ सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस जो है उसमें जो कांग्रेस है उन्होंने वो अटेंड किया था, है ना। लेकिन तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस अगर हम देखते हैं तो उसमें जो आम्बेडकर साहब है उन्होंने अटेंड किया था और तेज बहादुर सप्रू जो है उन्होंने भी यहाँ पर तीनों राउंड टेबल कॉन्फ्रेंसेस जो है वो अटेंड किए थे। अब यहाँ पर जो डिप्रेस क्लासेस है उनके रिजर्वेशन के लिए, उन्हें यहाँ पर सेपरेट इलेक्टोरेट के लिए जो अंबेडकर साहब है वो काफ़ी जो, अ, स्ट्रगल है वो कर रहे थे। और फिर जब थर्ड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस यहाँ पर हो जाती है उसके बाद जो रामसे मैकडोनल्ड है जो प्रधानमंत्री था उस टाइम पर यूके का, ब्रिटेन का, उसने कम्युनल अवार्ड जो है वो लेकर आ गया, है ना। कम्युनल अवार्ड जो है वो लेकर आता है अगस्त में, और जिसके लिए येरवाड़ा जेल में जो गांधी जी है वो फास्ट अनटू डेथ करते हैं। उसके बाद जो आम्बेडकर साहब है और गांधी जी उनके बीच में जो पूना पैक्ट है वो होता है, जिसके तहत जो रिजर्वेशन है सीट्स का डिप्रेस क्लासेस के लिए वो इंक्रीज कर दिया जाता है और जो सेपरेट इलेक्टोरेट है वो यहाँ पर हटा दिया जाता है, है ना। अब यहाँ पर सिर्फ वही नहीं तो आम्बेडकर साहब जो है उन्होंने यहाँ पर जो लिविंग वेजेस है उनके लिए भी, मतलब जो लेबर्स है उनके लिए भी यहाँ पर काफ़ी जो स्ट्रगल है वो किया है। डिसेंट वर्किंग कंडीशन के लिए, जो पीजेंट्स है उनके फ्रीडम के लिए, है ना, जो लैंडलॉर्ड्स थे उस टाइम पर, क्रूएल लैंडलॉर्ड्स थे उनके अगेंस्ट में। उसी के साथ साथ जो सोशल इविल्स है उसे भी रिमूव करने के लिए इन्होंने काफ़ी फाइट किया है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर जो इंडिपेंडेंट लेबर पार्टी है वो भी फॉर्म करने के लिए वो गए 1936 में, जहाँ पर कॉम्प्रिहेंसिव प्रोग्राम जो है वो यहाँ पर दिए गए, जहाँ पर जो लैंडलेस पुअर टेनेंट्स है, एग्रीकल्चरलिस्ट है, वर्कर्स है, उनके जो भी प्रॉब्लम्स है वो यहाँ पर पूरे सुने जाए और वो मीट किए जाए, ऐसा भी यहाँ पर देखा गया। इन्होंने जो नॉलेज है वो यहाँ पर प्रोफाउंड किया लेबर मैटर से रिलेटेड, जो कि यूनिवर्सली एक्नॉलेज किया गया। और उसी के साथ साथ जो, अ, लेबर मेंबर है उनका जो टेन्योर था लेबर मेंबर के तौर पर वाइसरॉय के एग्जीक्यूटिव काउंसिल में 1942 से लेकर 46 तक, तो यहाँ पर आम्बेडकर जी जो है उन्होंने, अ, काफ़ी सारे मेजर जो है वो यहाँ पर लिए, जिससे कि जो लेबर पॉलिसी है वो यहाँ पर चेंज हो सके। तो बेसिक स्ट्रक्चर जो है यहाँ पर उसमें जो भी चेंजेस है वो यहाँ पर लाए गए। इंडियन ट्रेड यूनियन बिल जो है वो यहाँ पर इंट्रोड्यूस किया गया अंबेडकर जी के द्वारा नवंबर 8 1943 में, जिसमें जो एम्प्लॉयर्स है उन्हें यहाँ पर कंपेल मतलब कंपेल किया गया कि एम्प्लॉयर जो है वो यहाँ पर ट्रेड यूनियन को एक्नॉलेज करे, नहीं तो यहाँ पर ब्रिटिशर जो उन्होंने पहले क्या किया था, पहले यहाँ पर ट्रेड यूनियन जो है इलीगल बता दिया गया था। मतलब सेकेंड राउंड टेबल कॉन्फ्रेंस होने के बाद से तो कांग्रेस जो है उसे भी इलीगल घोषित कर दिया था जो ब्रिटिशर्स है उन्होंने। अब यहाँ पर जो अंबेडकर साहब है उन्होंने जो ट्रेड यूनियन बोलिए या फिर लेबर्स बोलिए, उनके लिए जितना ज़्यादा काम हो सके उतना ज़्यादा यहाँ पर उन्होंने करने की कोशिश की थी। अब यहाँ पर आप देख सकते हो करंट सिनारियो में जो लेबर्स हैं उनकी हालत कुछ सही नहीं दिख रही है। जो माइग्रेंट लेबर्स हैं उनकी जो हालत है काफ़ी ख़राब है और लॉकडाउन घोषित करने के बाद से यहाँ पर वो अपने घर में जाने के लिए तरस रहे हैं। अब यहाँ पर सरकार जो उन्होंने कहा तो है कि लेबर जो है, माइग्रेंट लेबर्स है, उन्हें यहाँ पर घर पर जाने की इजाज़त जो है वो दी जाएगी। तो अब ऐसे सिनारियो में अगर देखा जाए तो यहाँ पर मोस्ट ऑफ द कंट्रीज जो है उन्होंने सिग्निफिकेंट रिकवरी पैकेज जो है, मतलब लगभग दस परसेंट जो है उनका जीडीपी का या उससे भी ज़्यादा यहाँ पर उन्होंने घोषित किया है रिकवरी पैकेज के नाम पर। लेकिन इंडिया जो है उसका यहाँ पर जो पैकेज अगर देखा जाए तो सिर्फ एक परसेंट ऑफ द जीडीपी जो है वो हमें एट प्रेजेंट देखने को मिला है। अब यहाँ पर सरकार जो है वो बोल रही है कि और ज़्यादा हम रिलीफ पैकेजेस जो है वो लेकर आएंगे जिससे कि जो माइग्रेंट वर्कर्स हैं उनका यहाँ पर बेनिफिट होगा, लेकिन फिर भी अभी तक यहाँ पर कुछ ऐसा पैकेज जो है वो देखने को नहीं मिला है। और इसीलिए यहाँ पर बहुत ज़रूरी है कि हमें इमरजेंसी केस में यहाँ पर जो रिलीफ पैकेजेस है लेबर्स के लिए वो लाए जाने चाहिए और जितने भी माइग्रेंट लेबर्स हैं उन्हें अपने घर तक पहुँचाया जाना चाहिए। अब देखिए एग्जिस्टिंग अगर हम यहाँ पर देखते हैं मनरेगा में तो ये यहाँ पर चेंज जो है वो किया जाना चाहिए, मतलब जो वर्क है ये यहाँ पर गारंटीड दिया जाना चाहिए डिमांड के बेसिस पर। अब देखिए अगर आपको याद होगा, अगर आप रेगुलरली फॉलो करते हो सभी लेक्चर्स जो हम एनालिसिस करते हैं, उसमें हमने देखा था कि जो, अ, मतलब जो मनरेगा है उसके तहत डिमांड और सप्लाई जो है उसमें काफ़ी फ़र्क है, है ना। यहाँ पर डिमांड जो है काफ़ी ज़्यादा है, लेकिन उस तरीके से जो काम है वो नहीं मिल पा रहा है। कितने सारे लोगों के पास यहाँ पर कार्ड है, लेकिन मतलब जॉब कार्ड है, लेकिन फिर भी उन्हें जो काम है वो नहीं मिल पा रहा है। और लॉकडाउन के चलते यहाँ पर काम जो है वो तो वैसे ही बंद हो गया है। तो गवर्नमेंट जो है उन्होंने यहाँ पर क्या करना चाहिए, यहाँ पर उन्होंने जो मनरेगा बजट है उसमें यहाँ पर इंक्रीज़ करना चाहिए, जो वेजेस है वो यहाँ पर बढ़ा देना चाहिए, और जिनके पास भी जाओ जॉब कार्ड होल्डर्स है जो लोग भी, उनके लिए भी यहाँ पर प्रॉपर तरीके से काम जो है वो करना चाहिए। तो ये सारी चीज़ें, ये सारी जो बातें हैं वो हमें यहाँ पर देखने को मिलती है। ये सारे सुझाव जो है यहाँ पर दिए गए हैं जिससे कि जो लेबर्स है उनकी कंडीशन, उनकी जो हालत है वो हम यहाँ पर इंक्रीज। अब यहाँ पर अगर हम फ्रंट पेज देखते हैं तो इसमें देखने को मिलता है कि सेकंड स्टिमुलस जो है सरकार जो है वो प्लान कर रही है, जहाँ पर एमएसएमई जो है उसे भी यहाँ पर बढ़ावा जो है वो दिया जा सके, क्योंकि यहाँ पर जो इंडस्ट्रीज़ है वो यहाँ पर अच्छा परफॉर्म नहीं कर रही है। तो इसीलिए सस्टेन करने के लिए जो एमएसएमई है उन्हें भी यहाँ पर जो भारी भरकम जो प्रॉफिट है वो यहाँ पर दिया जाना चाहिए। उसी के साथ साथ यहाँ पर आप देखिए ऑलमोस्ट फिफ्टी परसेंट जो यहाँ पर डेथ हुई है वो साठ साल के नीचे के हैं। मतलब यहाँ पर आप देखिए पहले पच्चीस परसेंट ही देखने को मिल रहे थे, अब यहाँ पर पचास परसेंट ज़्यादा जिनकी डेथ हुई वो साठ साल के नीचे के हैं। तो ये एक ख़तरनाक भी बात है और ये एक, अ, अ, मतलब
ना समझने वाली बात है कि किस तरीके से ऐसा हो रहा है। जब हम इम्यूनिटी सिस्टम से कंपेयर करते हैं तो बट ऑब्वियस है 60 से ज़्यादा की जो इनकी उम्र है उनकी यहाँ पर ज़्यादा डेथ होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर देखा जा रहा है कि जो 60 से कम है उनकी यहाँ पर 50% ऑफ द डेथ जो है वो यहाँ पर देखने को मिली है। तो ये सारी चीज़ें हमें यहाँ पर देखने को मिलती है फ्रंट पेज में। और उसी के साथ साथ यूपीएससी एग्जाम जो है, यूपीएससी एग्जाम उसकी पोस्टपोन होने की संभावना अब 95% हो गई है। मतलब यहाँ पर सरकार जो है उन्होंने ऑलमोस्ट डिसीजन ले लिया ऐसा बोला जा रहा है, लेकिन जो फाइनल डिसीजन है वो थर्ड मई के बाद ही यहाँ पर लिया जाएगा। लेकिन 95% चांसेस है कि यहाँ पर प्रीलिम्स जो है वो पोस्टपोन हो सकती है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप, अ, ये देखोगे, इकोनॉमी का पेज देखोगे तो परमानेंट लॉस जो है 4% ऑफ रियल जीडीपी का वो यहाँ पर हमें देखने को मिल रहा है। और देखिए यहाँ पर जो रिस्क स्केल है वो आप यहाँ पर देख सकते हो कि जो इंडस्ट्रीज़ है वो यहाँ पर काफ़ी हाई रिस्क पर है, जो, अ, एग्रीकल्चर है वो यहाँ पर काफ़ी हाई रिस्क पर है, है ना। और उसी के साथ साथ सर्विस सेक्टर देखिए मीडियम रिस्क पर, ट्रेड देखिए मीडियम रिस्क पर, बाकी सर्विसेज मीडियम रिस्क पर। आप यहाँ पर ट्रांसपोर्टेशन देखिए वो भी काफ़ी हाई रिस्क पर है। तो इस तरीके से हमको यहाँ पर वर्कफोर्स साइज जो है वो देखने को मिल रही है और उसी के साथ साथ जो रिस्क है वर्कफोर्स को वो देखने को मिल रहा है। अगर वर्कफोर्स यहाँ पर कम होता है तो फिर प्रॉब्लम जो है वो अनएम्प्लॉयमेंट की बहुत ज़्यादा बढ़ सकती है। उसी के साथ यहाँ पर आप देख सकते हो आरआईएल जो है उन्होंने भी, मतलब रिलायंस जो है उनका यहाँ पर 37.2% फॉल हुआ है ऑयल प्राइसेस में, जिसकी वजह से काफ़ी प्रॉब्लम हुए हैं। और इसीलिए यहाँ पर क्या हुआ है, सैलरी डिडक्शन जो है हाइड्रोकार्बन डिवीजन में वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है। और उसी के साथ साथ यहाँ पर अगर आप देखोगे तो गोल्ड डिमांड जो है ये अभी यहाँ पर घसर गई है, फिसल गई है। गोल्ड डिमांड जो है वो भी नीचे आ गई है 36% मार्च में। तो ये भी चीज़ हमें देखने को मिल रही है। ज्वेलरी है उसकी भी डिमांड बट ऑब्वियस है कम आएगी। अब यहाँ पर हो सकता है कि बढ़ भी जाए, जब यहाँ पर लॉकडाउन खत्म हो जाए तो उसी की डिमांड यहाँ पर इंक्रीज हो जाए। तो यहाँ पर हम मैप बेस्ड एक्सरसाइज जो है वो देखते हैं। जो मैप में मैंने आपसे स्टेट पूछा था वो है मिजोरम। चलिए यहाँ पर बड़े मैप में भी मिजोरम जो है उसे जानने की कोशिश करते हैं। तो ये हमारी खूबसूरत धरती, हम जूम करते हैं तो हमें भारत जो है वो देखने को मिलता है। और उस स्टेट तक पहुँचने के लिए हमें यहाँ आना पड़ेगा। तो यहाँ आप देख सकते हो ये है वो स्टेट जो मैंने आपसे मैप में पूछा था। तो यहाँ पर आप देख सकते हो त्रिपुरा के बाजू में ये है वो राज्य, ये है वो स्टेट, तो ये है मिजोरम, ठीक है, जिसकी कैपिटल जो है वो ऐजवाल। और उसी के साथ साथ ये एक नॉर्थ ईस्टर्न स्टेट है इंडिया का। और ये जो नाम है डिराइव हुआ है मीज़ो से, है ना, मीज़ो जो वहाँ पर नेटिव लोग रहते हैं उनसे, और काफ़ी चर्चित भी रहा है ये स्टेट्स। और ये सेवन सिस्टर जो है उसमें गिना जाता है। और उसी के साथ साथ 722 किलोमीटर जो है इसकी बॉर्डर है, जो कि बांग्लादेश को भी लगती है और म्यांमार को भी लगती है। और उसी के साथ साथ ये लार्जेस्ट सिटी अगर हम यहाँ की देखते हैं तो वो भी इसकी कैपिटल ही है, जो कि है ऐजवाल। और पहले यूनियन टेरिटरी था, लेकिन फिर उसे राज्य का दर्जा जो है वो दिया गया ट्वेंटी फरवरी 1987 को, ठीक है। तो कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें होती हैं जो आपके लिए जानना बहुत ज़रूरी है। तो ये ट्वेंटी थर्ड स्टेट जो है वो बन गया था हमारे भारत का।
और कौन से इससे बना था? तो ये बना था जो फिफ्टी थर्ड अमेंडमेंट था इंडियन कॉन्स्टिट्यूशन का 1986 का, तो वो हमें देखने को मिला था, ठीक है। तो पॉपुलेशन भी अच्छी खासी हमें देखने को मिलती है वहाँ पर। तो बाकी जो चीज़ें हैं, फ्लोरा फोना बोलिए, डेमोग्राफिक बोलिए, पॉलिटी बोलिए, इकोनॉमी बोलिए, एजुकेशन किस तरीके का है, टूरिज्म किस तरीके का है, तो मैं उम्मीद करता हूँ कि आपने वो सारी चीज़ें जो है वो कमेंट सेक्शन में लिखी ही होगी। तो ये हमारे वीडियो का एंड। वीडियो अगर आपको पसंद आता है तो आप शेयर ज़रूर कीजिए। मिलते हैं हम अगले वीडियो में। जय हिंद।